आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार। जैसा कि आप सभी लोगों को ज्ञात है कि हम लोग लगातार यूपीएससी 2013 से लेकर के 2019 के बीच जो इकोनॉमी में मेंस में प्रश्न पूछे गए हैं उनका डिस्कशन कर रहे हैं और आज हम लोग इंडस्ट्री वाले पार्ट से रिलेटेड जो क्वेश्चन है उस श्रृंखला में डिस्कशन करने जा रहे हैं। पी, पीछे हम लोगों ने जो इंडस्ट्री से रिलेटेड एग्रीकल्चर का पार्ट था या योजनाओं से जुड़ा हुआ, स्कीम से जुड़ा हुआ पार्ट था, उसके क्वेश्चन हम लोगों ने देखे कि किस तरीके से यूपीएससी ने प्रश्न पूछे हैं और कैसे उन्हें सॉल्व किया जा सकता है। उसी क्रम में हम लोग आज कुछ और प्रश्नों को लेने वाले हैं ताकि आप बहुत अच्छे से समझ सकें कि जो प्रश्न पूछे गए हैं उन्हें कैसे आसानी से सॉल्व किया जा सकता है या उन्हें सॉल्व करना कितना आसान है। अर्थात यूपीएससी में पूछे जाने वाले प्रश्न जो है वो बहुत बेसिक समझ से किए जा सकते हैं, बशर्ते कि आप कैटेगरी बना लें, अलग-अलग क्वेश्चन की अलग-अलग सूची बना लें, अलग-अलग पार्ट से पूछे जाने वाले प्रश्नों की जब आपके पास सूची होगी तो निश्चित रूप से आप जो है उन प्रश्नों को समझने की दिशा में तेजी से सोच सकते हैं, तेजी से विचार कर सकते हैं और उसी विचार के साथ आप मेंस में प्रश्नों को आसानी से लिख सकते हैं। और लिखने में आप जो है आपकी जो सो, सो, लिखने में आप की, की जो जो है सोच होगी और प्रश्नों को ड्राफ्ट करने की जो आपकी सोच होगी, निश्चित रूप से उसमें तेजी आएगी और यूपीएससी की सफलता आपके लिए सहज होगी। कुछ प्रश्नों को मैं पढ़ता हूं और फिर उसके आंसर को आ, हम लोग देखेंगे कि क्या है। तो देखिए, एक क्वेश्चन है यूपीएससी 2015 में पूछा गया है। आ, इस प्रश्न में पूछा गया है आ, कि हाल के समय में यूपीएससी 2015 एक क्वेश्चन है जो है और बहुत अच्छे से जानते हैं इसका जवाब दिया जा सकता है। बहुत बेसिक प्रश्न है, अगर यूं कहें तो बेसिक प्रश्न है और थोड़ा सा इंटीग्रेटेड भी है। पूछा गया कि हाल के समय में भारत में आर्थिक समृद्धि की प्रकृति का वर्णन अक्सर नौकरी विहीन, रोजगार विहीन समृद्धि के तौर पर किया जाता है। क्या आप इस विचार से सहमत हैं? अपने उत्तर के समर्थन में तर्क प्रस्तुत कीजिए।
अर्थात हाल के समय में भारत में जो आर्थिक समृद्धि हो रही है उसकी प्रकृति नौकरी विहीन समृद्धि के रूप में है। आप इस विचार से सहमत हैं? अपने उत्तर के समर्थन में तर्क प्रस्तुत कीजिए। इसका, इसके इंग्लिश वर्जन को देखें। The nature of economic growth in India in recent time is often described as jobless growth. Do you agree with this view? Give argument in favour of your answer. आप सभी लोगों ने प्रश्न तो समझ लिया। प्रश्न में ये दिया गया है कि हाल के वर्षों में जो आर्थिक समृद्धि हो रही है वो जॉबलेस ग्रोथ वाली समृद्धि है, अर्थात जो भारत की वर्तमान आर्थिक समृद्धि चल रही है उससे सब लोगों को रोजगार नहीं दिया जा सकता है या उससे सब लोगों को रोजगार देना संभव नहीं हो पाया है। आप इस कथन से कितने सहमत हैं? अपने उत्तर के समर्थन में तर्क प्रस्तुत कीजिए। तो ये प्रश्न है। आप सोच रहे होंगे कि आ, मैं इस प्रश्न का डिस्कशन इंडस्ट्री वाले पार्ट में क्यों कर रहा हूं, यही समझने वाली बात है। आ, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि 1991 में जब आर्थिक सुधार सुनिश्चित किया गया, खासकर भारत की अर्थव्यवस्था को खोल दिया गया, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण की प्रक्रिया को अपनाया गया, तो तृतीय क्षेत्र सेवा क्षेत्र का तेजी से विकास हुआ। और आप जानते होंगे सेवा क्षेत्र में एक तरीके से बूम आ गया और भारत की अर्थव्यवस्था में सेवा क्षेत्र का अगर योगदान देखें, कंट्रीब्यूशन देखें, तो वो लगभग अट्ठावन से साठ परसेंट हो गया। मतलब कुल जीडीपी में सेवा क्षेत्र का योगदान लगभग अट्ठावन से साठ परसेंट, या मैं मोटा-मोटा साठ परसेंट बोलूं, लेकिन सेवा क्षेत्र से रोजगार की जो उपलब्धता है, सेवा क्षेत्र के माध्यम से जो रोजगार उपलब्ध होता है वो केवल 28 से 30 परसेंट है। सोचिए, जिस क्षेत्र का कंट्रीब्यूशन पूरी इकोनॉमी में साठ परसेंट, सिक्सटी परसेंट है, वो एम्प्लॉयमेंट में कितना कंट्रीब्यूट करता है? तीस परसेंट या अट्ठाईस परसेंट, तीस परसेंट के आसपास कंट्रीब्यूट करता है। तो निश्चित रूप से जॉबलेस ग्रोथ की स्थिति होगी। दूसरे, आप सभी लोग जानते होंगे कि सेवा क्षेत्र के विकास से सबको लाभ नहीं होता है। मूलतः सेवा क्षेत्र से उन लोगों को लाभ होता है जिनमें कौशल पाया जाता है, स्किल पाई जाती है। जो हाईली स्किल्ड लोग होते हैं, या यूँ कहें जिनके पास जो है ह्यूमन कैपिटल होती है, जिनके पास मानव पूंजी होती है या मानव कुशलता होती है। लेकिन आप सभी लोग जानते होंगे भारत एक गरीब देश रहा है। भारत में जनसंख्या का जो अधिकतर भाग है वो जीवन के अनुकूल सुविधाओं को भी जुटा नहीं पाया है, जिसके नाते शिक्षा में, पढ़ाई लिखाई में, प्रबंधन में, कौशल विकास में जनसंख्या का बहुत बड़ा भाग नहीं पहुँच पाया है। इस नाते सेवा क्षेत्र के विकास से सिर्फ उन्हीं लोगों को लाभ हुआ जो सामान्यतः अच्छे घरों से थे या जो कुशलता से युक्त थे, इस नाते उनको रोजगार मिल पाता है। अब ऐसी स्थिति में रोजगार का दो ही जानते हैं और क्षेत्र बचा, एक कृषि है और दूसरा औद्योगिक क्षेत्र। आप जानते हैं भारत में कृषि सबको रोजगार दे नहीं सकती। ऐसी स्थिति में रोजगार देने के लिए आपको किस क्षेत्र का विकास करना होगा? इंडस्ट्रियल सेक्टर का विकास करना होगा। जब तक इंडस्ट्रियल सेक्टर का विकास नहीं होगा तब तक सबको रोजगार नहीं दिया जा सकता है। या तो कृषि की जो कृषि की का पूरा ढांचा बदलिए, कृषि सहायक तमाम गतिविधियों को बढ़ावा दीजिए, तो बहुत सारे लोग वहाँ कंज्यूम हो सकते हैं। लेकिन इसके बाद भी आपको औद्योगिक क्षेत्र के विकास और विनिर्माण क्षेत्र के विकास को बढ़ावा देना होगा। अगर आप देखें तो जो चीन में आर्थिक सुधार हुआ और जो भारत में आर्थिक सुधार हुआ, दोनों आर्थिक सुधारों में बेसिक डिफरेंस है। चीन में जो आर्थिक सुधार हुआ वो विनिर्माण क्षेत्र के माध्यम से हुआ। 1978 में चीन में आर्थिक सुधारों की शुरुआत की गई और चीन का जो आर्थिक सुधार था वो विनिर्माण क्षेत्र आधारित रहा। इस नाते चीन की अर्थव्यवस्था में ज़्यादा रोजगार उत्पन्न हुआ और वहाँ ज़्यादा लोगों का जीवन बदलने में उसकी अर्थव्यवस्था सहायक हुई। लेकिन हमारी अर्थव्यवस्था सेवा प्रधान हो गई, जिसके नाते सबको रोजगार नहीं मिल पाया। इसीलिए भारत में होने वाली आर्थिक समृद्धि को रोजगार विहीन समृद्धि के रूप में देखा जाता है। अर्थात ये समस्या जो जो ये प्रश्न है, ये भारत की अर्थव्यवस्था में संरचनात्मक असंतुलन से जुड़ा हुआ प्रश्न है। और आप सभी लोग जानते होंगे कि इस प्र, ऐसे प्रश्नों को तुरंत समझ लिया करिए। जब पूछा जाए कि हाल के वर्षों में भारत में आर्थिक समृद्धि की प्रकृति नौकरी विहीन समृद्धि के तौर पर रही है, तो निश्चित रूप से इसका मतलब औद्योगिक क्षेत्र के विकास के नहीं हो पाने से जुड़ा हुआ प्रश्न ये है, क्योंकि जो रोजगार ज़्यादा जनरेट हो सकता है, श्रम गहन जो क्षेत्र है, लेबर इंटेंसिव जो क्षेत्र है, वो औद्योगिक क्षेत्र है, खासकर विनिर्माण का क्षेत्र है। जैसे एग्रीकल्चर रिलेटेड तमाम इंडस्ट्री है, फूड प्रोसेसिंग की इंडस्ट्री है, या एम एस एम ई है, माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेज है, कुटीर उद्योग है, कुटीर या सूक्ष्म उद्योग है, लघु उद्योग है, मध्यम उद्योग है, कृषि आधारित उद्योग हैं, जैसे कपास उद्योग है, वस्त्र का उद्योग सबसे ज़्यादा रोजगार वही देता है, जूट का उद्योग है, गन्ना का उद्योग है, दिया सलाई का उद्योग है, कागज का उद्योग है, औषधियों का उद्योग है, श्रृंगार के प्रसाधन के उद्योग हैं, फूड प्रोसेसिंग से जुड़ा हुआ उद्योग है, या एम एस एम ई से जुड़ा हुआ बहुत एम एस एम ई के अंतर्गत आने वाले बहुत सारे उद्योग हैं, ये ज़्यादा लेबर इंटेंसिव होते हैं, लेबर को ज़्यादा कंज्यूम करने की क्षमता रखते हैं। इसीलिए महात्मा गांधी ने कहा था कि हमें ज़्यादा उत्पादन नहीं चाहिए, हमें ज़्यादा हाथों से उत्पादन चाहिए। तो आप जानते होंगे इसका मतलब महात्मा गांधी इस बात पर फोकस कर रहे थे कि हमें ऐसी अर्थव्यवस्था चाहिए जो सभी लोगों को कंज्यूम कर सके। यद्यप महात्मा गांधी का पूरा स्टेटमेंट अब आज के समय में सही नहीं कहा जा सकता, क्योंकि बिना ज़्यादा उत्पादन हुए ज़्यादा हाथों से उत्पादन हो ही नहीं सकता। जबकि महात्मा गांधी कह रहे थे कि हमें ज़्यादा उत्पादन नहीं चाहिए बल्कि ज़्यादा हाथों से उत्पादन चाहिए। इस सेंटेंस को करेक्ट किया जा सकता है कि हमें ज़्यादा उत्पादन भी चाहिए और ज़्यादा हाथों से चाहिए, लेकिन आप जानते हैं जो ज़्यादा उत्पादन है उसमें औद्योगिक क्षेत्र का विकास होना चाहिए। इसीलिए जब तक औद्योगिक क्षेत्र का विकास नहीं होता है तब तक रोजगार विहीन समृद्धि की दशा बनी रहेगी। तो आप कहेंगे कि रोजगार विहीन समृद्धि से निपटने के लिए क्या किया जाए, तो निश्चित रूप से जो है आपको औद्योगिक क्षेत्र के विकास के लिए नीतियों को बनाने की आवश्यकता है, लघु कुटीर और सूक्ष्म उद्योग को बढ़ावा देने की आवश्यकता है, कृषि आधारित उद्योगों के विकास की रणनीति बनाने की आवश्यकता है, खाद्य प्रसंस्करण आधारित उद्योगों के विकास की आवश्यकता है और इसके लिए सपोर्ट की आवश्यकता। अभी पोस्ट कोरोना जो सिचुएशन बनी है इसमें भारत की सरकार आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत M S M E sector को अर्थात लघु सूक्ष्म और कुटीर उद्योग क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए एफर्ट इसीलिए कर रही है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कंज्यूम करने किया जा सके, ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट को जनरेट किया जा सके। तो ये प्रश्न कहता है कि आप कहाँ तक सहमत है, इस तरीके से आप इस प्रश्न को लिख देंगे। और इसके अलावा ये कह रहा है कि अपने उत्तर के समर्थन में तर्क प्रस्तुत कीजिए। तो फिर आज अभी के समय में जो सरकार के द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं उनको भी थोड़ा सा आप इंगित करेंगे कि इसीलिए भारत की वर्तमान सरकार जो है कुल जीडीपी में विनिर्माण क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए प्रयास कर रही है और कुल जीडीपी में विनिर्माण क्षेत्र के योगदान को बढ़ा करके 16 परसेंट से 25 परसेंट तक ले जाना चाहती है 2022 तक। अर्थात 2022 तक कुल जीडीपी में विनिर्माण क्षेत्र के योगदान को सरकार 25 परसेंट करना चाहती है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट को जनरेट किया जा सके। और इसके लिए make in India, digital India, skill India, startup India जैसे बहुत सारे कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं और Mudra Yojana, stand up India, small financial bank और जो है सेल्फ हेल्प ग्रुप को ग्रुप को प्रमोट करने वाले और जो है बिना जो है किसी मॉर्टगेज के लोन देने की व्यवस्था, ऐसी तमाम प्रक्रियाओं को अपनाया जा रहा है ताकि जो है रोजगार को ज़्यादा से ज़्यादा उत्पन्न करने वाले आर्थिक क्षेत्र का विकास किया जा सके, औद्योगिक विकास को व्यापक बनाया जा सके और भारत में जो जननांकी लाभांश है उसका उचित लाभ प्राप्त किया जा सके। तो कुल मिला जुला के इस प्रश्न के माध्यम से मुझे आपको बताना है कि ऐसे प्रश्न भी इंडस्ट्री के सेक्टर से जुड़े हुए हैं, क्योंकि भारत की अर्थव्यवस्था में जो रोजगार उत्पन्न करने की क्षमता कम है उसका सबसे बड़ा कारण है कि औद्योगिक क्षेत्र और विनिर्माण क्षेत्र का विकास नहीं हो पाया है। औद्योगिक क्षेत्र, विनिर्माण क्षेत्र में रोजगार को उत्पन्न करने की ज़्यादा क्षमता है, जबकि यही क्षेत्र भारत का विकसित नहीं हो पाया है। यद्यप वर्तमान की सरकार या जो पिछली सरकार भी थी इस बात से अवगत थी, इसीलिए विनिर्माण क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं और ताकि भविष्य में हम अपनी अर्थव्यवस्था को रोजगार विहीन समृद्धि से रोजगार युक्त समृद्धि की तरफ मोड़ सकें और समावेशी विकास की नींव बना सकें। ये प्रश्न बहुत आसान था, बहुत आसानी से इसे आप कर सकते हैं। दूसरा प्रश्न है कि सुधार सु, सुधारोत्तर अवधि में जीडीपी की समग्र समृद्धि में, सकल घरेलू उत्पाद की समग्र समृद्धि में औद्योगिक समृद्धि दर पिछड़ती गई है, कारण बताइए। औद्योगिक नीति में हाल में किए गए परिवर्तन औद्योगिक समृद्धि दर को बढ़ाने में कहाँ तक सक्षम है? सोचिए, यूपीएससी ने ये प्रश्न पूछा, बहुत आसान है। दोबारा आप सुन लें, पहले इंग्लिश में आप सुन लें। Industrial growth rate has lagged behind in overall growth of gross domestic product अर्थात GDP in the past reform period. Give reason how far the recent changes in industrial policy are capable of increasing the industrial growth rate. कहने का तात्पर्य है, जो उन्नीस सौ इक्यानवे में हम लोगों ने आर्थिक सुधार को शुरू किया उसमें औद्योगिक समृद्धि दर लगातार पिछड़ती गई। तो कह रहे हैं कि जो सुधारोत्तर अवधि रही है, सकल घरेलू उत्पाद में औद्योगिक समृद्धि दर क्यों घटती गई है, कारण बताइए। और औद्योगिक नीति में हाल में किए गए परिवर्तन औद्योगिक समृद्धि दर को बढ़ाने में कहां तक सक्षम है? आप सभी लोग प्रश्न समझ गए। कहने का तात्पर्य, सुधारोत्तर अवधि में अर्थात उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद जो आर्थिक सुधारों की प्रक्रिया शुरू की गई उसमें औद्योगिक समृद्धि दर क्यों कम होती गई, इसके कारण बताइए। और अभी जो औद्योगिक नीति में परिवर्तन किया गया है ताकि औद्योगिक समृद्धि दर में सुधार हो, औद्योगिक समृद्धि दर को बढ़ाया जा सके, यह कहाँ तक सक्षम है? इसका मतलब पिछले जैसा ही यह प्रश्न है। जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि किसी भी अर्थव्यवस्था का जब तक संतुलित विकास नहीं होगा तब तक अर्थव्यवस्था में ना तो निश्चितता आएगी और ना ही अर्थव्यवस्था संतुलित रूप से विकसित हो पाएगी। इसलिए संरचनात्मक असंतुलन को दूर करते हुए अर्थव्यवस्था के समग्र विकास की आवश्यकता है और समग्र विकास के लिए आप जानते हैं औद्योगिक क्षेत्र का विकास आवश्यक है, क्योंकि भारत की अर्थव्यवस्था में जो है प्लस पॉइंट है कि हमारा सेवा क्षेत्र विकसित है या सेवा क्षेत्र बेहतर है और कृषि क्षेत्र भारत का बेहतर रहा ही है। ये अलग बात है कि कृषि क्षेत्र पिछड़ा हुआ है, जितना पोटेंशियल है उसका हम उपयोग नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन अधिकतर उत्पादन में हम दूसरे स्थान पर, पहले स्थान पर, तीसरे स्थान पर हैं। मतलब कृषि में जो कुछ है उसमें बहुत बड़ा चेंजेस नहीं आ सकता। वैसे भी अर्थशास्त्रियों का मानना है कि कृषि में आर्थिक समृद्धि दर बहुत अधिक नहीं बढ़ सकती। ये एक पॉइंट है जो आप सभी लोग ध्यान रखेंगे। सभी अर्थशास्त्रियों का निष्कर्ष है कि आर्थिक समृद्धि, इकोनॉमिक ग्रोथ रेट कृषि के माध्यम से नहीं बढ़ाया जा सकता, क्योंकि लोगों का कहना है कि जब कोई भी अर्थव्यवस्था आगे बढ़ती है तो कृषि क्षेत्र में समृद्धि दर बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ सकती। इसलिए कि अगर कोई व्यक्ति दस हज़ार कमाता है तो वो जितना खाता पीता है, बीस हज़ार कमाएगा तब भी लगभग उतना ही खाता पीता है, और तीस हज़ार कमाएगा तब भी उतना ही खाता पीता है, पचास हज़ार कमाएगा तब भी उतना खाता है, एक लाख कमाएगा तब भी उतना खाता है, और दो लाख कमाएगा, पाँच लाख कमाएगा तब भी उतना खाता है। अर्थात इससे डिमांड नहीं बढ़ती। जैसे मान लीजिए कोई दस हज़ार खाता कमाता है तो दाल चावल रोटी सब्जी खाता है, बीस हज़ार कमाएगा तो बहुत होगा, फल की मात्रा बढ़ा देगा या जो है रेस्टोरेंट में खाना खाने लगेगा, तो रेस्टोरेंट में खाना जब वो खाने लगेगा तो सेवा क्षेत्र का विकास हो जाएगा। होटल में जाकर के और पचास हज़ार कमाने लगेगा तो होटल में जाकर के खाना खाने लगेगा तो उससे और सेवा क्षेत्र का विकास हो जाएगा, और ज़्यादा कमाने लगेगा तो कहने का तात्पर्य है कि कृषि में बहुत ज़्यादा मांग नहीं बढ़ सकती। यद्यप हम लोग, बहुत सारे लोग इस पॉइंट से सहमत नहीं है, लेकिन ये पूरी दुनिया के अर्थशास्त्रियों का निष्कर्ष है। भारत की अर्थव्यवस्था में भी यही निष्कर्ष माना जाता है। इसीलिए कभी भी ये नहीं कहा जाता कि एग्रीकल्चर सेक्टर का ग्रोथ बढ़ जाएगा तो बहुत ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट बढ़ जाएगा। इसलिए जब भी एम्प्लॉयमेंट से जुड़े हुए प्रश्न पूछे जाएं या आर्थिक समृद्धि दर से जुड़े हुए प्रश्न पूछे जाएं, कैसे आर्थिक समृद्धि दर को बढ़ाया जाए, कैसे रोजगार बढ़ाया जाए, तो आप कृषि वाले पॉइंट को एक सप्लीमेंट के रूप में ही लिखिए और सबसे नीचे लिखिए। ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट आप औद्योगिक क्षेत्र या विनिर्माण क्षेत्र के संदर्भ में लिखेंगे तो निश्चित रूप से प्रश्न का आंसर अच्छा माना जाएगा। तो इस प्रश्न में कहा गया है कि जो उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद आर्थिक सुधार हुआ है उसमें आर्थिक समृद्धि दर लगातार जो है घटती गई है, इसके कारण बताइए। और अभी हाल में जो औद्योगिक नीति बनाई गई है उसके माध्यम से कैसे आर्थिक समृद्धि दर को बढ़ाया, औद्योगिक समृद्धि दर को बढ़ाया, बढ़ाना, बढ़ाया जा सकता है, इस संदर्भ में भी जानते हैं, पॉइंट बताइए। तो पहला पॉइंट हो गया कि उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद जो आर्थिक सुधार है, आर्थिक सुधार किए गए, उस संदर्भ में आर्थिक समृद्धि जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट कैसे घटती गई। तो पहला पॉइंट, उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद जो आर्थिक सुधार शुरू किया गया उससे सेवा क्षेत्र का विकास हुआ, क्योंकि भारत की अर्थव्यवस्था को खोला गया, वैश्वीकरण, उदारीकरण और निजीकरण को बढ़ावा दिया गया, तो इससे जो है सेवाओं का विकास हुआ। भारत में कॉल सेंटर का, आउटसोर्सिंग का और शहर आधारित गतिविधियों का विकास हुआ, जिसके नाते सेवा क्षेत्र का अपने आप विकास होने लगा। अच्छा, इसके अलावा संचार क्रांति, सूचना क्रांति हुई, जिसके नाते भारत में बैठे-बैठे लोग दुनिया के अनेक क्षेत्रों में अपनी सेवाएं देने लगे। इस नाते सेवा क्षेत्र के विकास के अनुकूल दशा बनी। लेकिन उद्योगों का क्यों नहीं विकास हो पाया? क्योंकि उद्योगों के लिए आधारभूत संरचना ही नहीं थी। उद्योगों के लिए बिजली चाहिए, चौबीसों घंटे बिजली की सुविधा हमारे पास नहीं। उद्योगों के लिए लॉजिस्टिक सेवाएं होनी चाहिए, परिवहन की सेवा हमारे पास बेहतर सड़कें ही नहीं थी। और सड़क बनाना कोई एक दो साल का काम है नहीं, सड़क में बहुत मोटा इन्वेस्टमेंट, बहुत बड़े स्तर पर निवेश की ज़रूरत होती है। ऊर्जा की उपलब्धता एक दो साल में नहीं करवाई जा सकती, बहुत बड़े स्तर पर पावर प्लांट बनाने में समय, बहुत सारा समय लगता है, बहुत बड़े स्तर पर निवेश की आवश्यकता होती है। इसलिए औद्योगिक विकास के लिए हमारे यहाँ दशा ही नहीं थी। इस नाते जिसके लिए दशा थी वो क्षेत्र बढ़ता चला गया, और जब वो क्षेत्र बढ़ता चला गया तो निश्चित रूप से जो है आ, सेवाओं का विकास होता गया और औद्योगिक समृद्धि दर घटती गई। आप आश्चर्यचकित होंगे, उन्नीस सौ नवासी में भारत में कुल जीडीपी में औद्योगिक क्षेत्र और विनिर्माण, मतलब कुल जीडीपी में विनिर्माण क्षेत्र का योगदान 16.4% था, 16.4%। और 2019-20 में भी कुल जीडीपी में विनिर्माण क्षेत्र का योगदान 16% है, 16 से 17%। अर्थात आज के 30 वर्ष पहले जो आर्थिक समृद्धि दर, जो आज, आज के 30 साल पहले जो विनिर्माण क्षेत्र का योगदान जीडीपी में था, उतना ही आज भी विनिर्माण क्षेत्र का योगदान है। इसका मतलब विनिर्माण क्षेत्र का जो कंट्रीब्यूशन है वो बढ़ा ही नहीं, रोल बढ़ा ही नहीं। क्यों नहीं बढ़ा? उसके लिए तीन चार पॉइंट है। पहली बात तो आधारभूत संरचना की कमी रही। नंबर दो, सरकार के पास जो है औद्योगिक जो विकास के लिए प्रॉपर नीति ही नहीं रही, उचित नीतियां नहीं रही। नंबर तीन जो है सरकार वैश्वीकरण से जो हमारी ज़रूरतें थी वो आयात के आधार पर पूरी हो जाती थी, इसलिए धीरे धीरे जो है सरकार जो चीज़ें नहीं बना पाती थी वो चीज़ें दूसरे देशों से प्राप्त करने लगी और उसके जो है बाजार पर फोकस करने लगी।
तमाम आवश्यक तकनीकी अनुसंधान, नवाचार की भी उपलब्धता नहीं थी। तो इस तरीके से हमारा औद्योगिक समृद्धि दर जो है, लगातार हमारी औद्योगिक समृद्धि दर घटती गई और दूसरे क्षेत्र का योगदान बढ़ता गया, जिसके नाते जो है हमारा जो औद्योगिक, हमारा जो इंडस्ट्रियल ग्रोथ रेट था वो लगभग घटता गया। उसी के संदर्भ में ये प्रश्न पूछा गया है कि सुधारोत्तर अवधि में सकल घरेलू उत्पाद में औद्योगिक समृद्धि दर पिछड़ती गई, कारण बताइए, तो आप कारण बता देंगे। फिर पूछा गया है कि औद्योगिक नीति में हाल में किए गए परिवर्तन औद्योगिक समृद्धि दर को बढ़ाने में कहाँ तक सहायक है। तो हाल में किया गया परिवर्तन क्या? हाल में सरकार ने विनिर्माण क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए मेक इन इंडिया नामक स्कीम बनाई 2014 में, और मेक इन इंडिया का लक्ष्य है कि विनिर्माण क्षेत्र के योगदान को 2022 तक 16% से 25% तक ले जाना है। और मेक इन इंडिया को सपोर्ट करने के लिए डिजिटल इंडिया, स्किल इंडिया और इसके अलावा स्टार्टअप इंडिया जैसे तमाम प्रोग्रामों को शुरू किया गया। इसके अलावा जो है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के माध्यम से भी आर्थिक समृद्धि को कैसे बढ़ाया जाए, औद्योगिक विकास को कैसे सुनिश्चित किया जाए, रोबोटिक्स के विकास को, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के विकास को, ग्रीन एनर्जी के विकास को, सोलर एनर्जी के विकास को बढ़ावा देने की पहल की गई है, ताकि आने वाले समय में जो है औद्योगिक क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए बड़े स्तर पर पहल की जा सके। तो इस तरीके से इस प्रश्न को आप आसानी से लिख देंगे, इसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। इंडस्ट्रियल सेक्टर से जुड़ा हुआ एक प्रश्न और है, आप इसे देख लें और इसके माध्यम से आप भी आप देखेंगे कि कैसे वही प्रश्न जो हम लोगों ने डिस्कस किया है उसी तरीके का प्रश्न है, लेकिन लैंग्वेज को थोड़ा सा बदल करके पूछा गया है। ये प्रश्न प्रश्न है, ये पहले हिंदी में सुन लें फिर इंग्लिश में। सामान्यतः देश कृषि से उद्योग और बाद में सेवाओं को अंतरित होते हैं, पर भारत सीधे ही कृषि से सेवाओं को अंतरित हो गया। देश में उद्योग के मुकाबले सेवाओं की विशाल समृद्धि के क्या कारण हैं? क्या भारत सशक्त औद्योगिक आधार के बिना एक विकसित देश बन सकता है? Normally countries shifted from agriculture to industry and then later to services, but India shifted directly from agriculture to services. What are the reason for the huge growth in services, uh, with industry in the country? Can India become a developed country without a strong industrial base? अर्थात सामान्यतः कोई देश कृषि से उद्योग और फिर सेवाओं में कन्वर्ट होता है, लेकिन भारत सीधे कृषि से सेवाओं में कन्वर्ट हो गया। इसकी क्या कारण है, पहले तो ये बताना है। फिर दूसरा पार्ट है, क्या औद्योगिक, सशक्त औद्योगिक आधार के बिना भारत विकसित देश बन सकता है? तो पहले पार्ट का आंसर क्या, सबसे पहले आप कहेंगे कि अर्थव्यवस्था सामान्यतः विकसित होने के क्रम में पहले कृषि क्षेत्र से औद्योगिक क्षेत्र और औद्योगिक क्षेत्र से सेवा क्षेत्र में अंतरित होती है, तभी वह अर्थव्यवस्था संतुलित और समग्र और व्यवस्थित अर्थव्यवस्था मानी जाती है। लेकिन आप कहेंगे कि भारत की अर्थव्यवस्था में ऐसा क्रमिक विकास नहीं हो पाया। ऐसा क्रमिक विकास नहीं हो पाने के कारण भारतीय अर्थव्यवस्था में संरचनात्मक असंतुलन आ गया, जिसके नाते सेवा क्षेत्र का बड़े स्तर पर विकास हो गया और सेवा क्षेत्र का कुल जीडीपी में लगभग 60% योगदान हो गया, लेकिन औद्योगिक क्षेत्र का कंट्रीब्यूशन घटता गया। जबकि कुल सेवा क्षेत्र का जीडीपी में योगदान 60% है, लेकिन रोजगार में 28 से 30% योगदान है। ऐसे में भारत की अर्थव्यवस्था में रोजगार की कमी होती चली गई। अब इसके लिए कारण क्या है, सबसे पहले वो कारण लिखना होगा। पहला पॉइंट आप कहेंगे कि औपनिवेशिक काल में ही भारतीय अर्थव्यवस्था के डी इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए अंग्रेजों ने प्रयास किया था, अर्थात अंग्रेजों ने ही बी औद्योगिकरण की नीति को अपनाया था ताकि भारत का औद्योगिक विकास ना हो, और आज़ादी के बाद भी सामान्यतः यह प्रवृत्ति बनी रह गई। उस तरीके का औद्योगिक विकास पर फोकस नहीं लगातार बन, बना रह पाया। यद्यप दूसरी पंचवर्षीय योजना में औद्योगिक विकास पर फोकस किया गया था, लेकिन लघु और कुटीर उद्योगों के विकास को सुनिश्चित नहीं करने के कारण जो है पूंजी गहन उद्योगों का विकास हुआ, श्रम गहन उद्योगों का विकास नहीं। तो पहला पॉइंट आप कहेंगे कि आज़ादी के पहले से ऐसी प्रवृत्ति। दूसरा पॉइंट आप कहेंगे कि भारत में उद्योगों के विकास के लिए आधारभूत संरचना की कमी रही है, विशेषकर ऊर्जा, परिवहन जैसे क्षेत्रों का ठीक से विकास नहीं हो पाया, जिसके नाते औद्योगिक क्षेत्र का विकास नहीं सुनिश्चित हो पाया। तीसरा कहेंगे कि उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक सुधारों पर वैश्वीकरण और उदारीकरण का प्रभाव रहा, जिसके नाते जो है बाजार के अनुसार गतिविधियों का विकास हुआ और इस नाते सेवाओं का विकास सुनिश्चित हुआ। तीसरा कहेंगे कि 1990 के दशक में सूचना और संचार तकनीकी का भारत में तेजी से विकास हुआ और सूचना और संचार तकनीकी के विकास के नाते सेवाओं के विकास में आसानी हुई। तभी हमारे यहाँ पे कॉल सेंटर का विकास, आउटसोर्सिंग का विकास हुआ और पूरी दुनिया में भारत ने इस क्षेत्र में अपना परचम लहराया। आईटी एनेबल्ड सर्विसेज में भारत का बहुत बड़ा पूरी दुनिया में योगदान है। अच्छा, वैश्विक स्तर पर भी सेवा क्षेत्र की ही मांग रही, जिसके नाते इस क्षेत्र के विकास को बढ़ावा मिला। लेकिन इससे समस्या क्या हुई कि इससे हमारी जीडीपी का साइज बढ़ा, आ, हमारे जीडीपी में जो है देखा जाए तो गतिविधियों में वृद्धि हुई, लेकिन रोजगार जो है सबके लिए नहीं हो पाया। केवल कुशल लोगों के लिए रोजगार की उपलब्धता हुई, तमाम अर्धकुशल और अकुशल लोगों के लिए रोजगार की कमी होने लगी, जिसके नाते अर्थव्यवस्था में डिवाइड भी बढ़ा, गांव और शहर के बीच की दूरी भी बढ़ी और साथ ही साथ रोजगार विहीन समृद्धि की दशा बनी। फिर क्वेश्चन का दूसरा पार्ट है कि क्या सशक्त औद्योगिक आधार के बिना भारत विकसित हो सकता है? तो आप कहेंगे कि सेवा क्षेत्र के विकास से भारत की अर्थव्यवस्था बड़े स्तर पर विकसित हुई है, भारत की अर्थव्यवस्था का आकार बढ़ा है और जीडीपी का लगातार विस्तार हुआ है, आर्थिक समृद्धि दर भी बढ़ी है, लेकिन रोजगार में इसकी भूमिका कम होने के कारण सबको इसका लाभ नहीं हो पाया। अतः भारतीय अर्थव्यवस्था का लाभ सबको मिल सके और इसका समावेशी विकास हो सके, इसके लिए विनिर्माण क्षेत्र और औद्योगिक क्षेत्र के विकास को सुनिश्चित करना होगा। तभी जो हमारे पास डेमोग्राफिक डिवाइडेंट है, तभी हमारे पास जो जनसंख्या जनसंख्या का लाभांश है उसका हम पूरा लाभ उठा पाएंगे और अपने लिए भी आवश्यक वस्तुओं को सुनिश्चित कर पाएंगे। अभी आवश्यक वस्तुओं के मामले में दूसरे देशों पर निर्भरता है, आवश्यक वस्तुओं के मामले में भारी स्तर पर हमारा आयात है, इसी नाते व्यापार में बहुत बड़े स्तर पर घाटा है। भारत का जो है जो बीओपी है, बैलेंस ऑफ पेमेंट है, भुगतान संतुलन, वो नकारात्मक है। अतः ठोस औद्योगिक आधार ही इन समस्याओं का समाधान कर सकता है। इस नाते औद्योगिक विकास के पे सरकार को फोकस करना होगा और जो है ऐसी पृष्ठभूमि तैयार करनी होगी जिससे हम श्रम गहन गतिविधियों को बढ़ावा दें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एब्जॉर्ब कर सकें और भारत की अर्थव्यवस्था सबका साथ और सबका विकास सुनिश्चित कर सके। तो इस तरीके से आप इस प्रश्न की रूपरेखा को लिख देंगे। बहुत आसान प्रश्न है ये। ये बस औद्योगिक क्षेत्र का कंट्रीब्यूशन और औद्योगिक क्षेत्र की समझ को सुनिश्चित, अगर आप औद्योगिक क्षेत्र की समझ रखते हैं तो निश्चित रूप से इस प्रश्न को लिखना आपके लिए आसान हो जाएगा। तो इस तरीके से आपने देखा कि इंडस्ट्रियल सेक्टर से जुड़े हुए प्रश्न भी यूपीएससी में पूछे जाते रहे हैं। यद्यपि ये प्रश्न एक या दो की संख्या में रहे हैं, लेकिन फिर भी इन प्रश्नों को करके आप बहुत बड़े स्तर पर बढ़त प्राप्त कर सकते हैं और मेंस में अपने अंकों को बढ़ा सकते हैं। यूपीएससी में एक एक नंबर जो है बढ़ाने की रणनीति बनानी होगी, क्योंकि एक एक नंबर बढ़ाने से आप ओवरऑल एक पेपर में 10, 15, 20 नंबर बढ़ा ले जाते हैं। इसलिए हर प्रकार के जो सेक्टर वाइज प्रश्न पूछे गए हैं उन पर अपनी रणनीति तैयार करनी होगी, ताकि आप बहुत अच्छी रैंक के साथ यूपीएससी में अपनी सफलता को सुनिश्चित कर सकें और अपने जीवन को सार्थक बना सकें और जो है जो विज़न लेकर के, जो लक्ष्य लेकर के आप चले हैं, जिस पर हजारों लोगों की निगाह है, उसमें आपकी सफलता आसान हो सके। तो आज के इस लाइव डिस्कशन में हम लोग यहीं तक डिस्कस करेंगे। आगे कल जो है, इससे आगे के पार्ट में हम लोग सर्विस सेक्टर से रिलेटेड जो प्रश्न पूछे गए हैं उसकी भूमिका को देखेंगे और इसके अलावा जो फॉरेन सेक्टर से जुड़ा हुआ प्रश्न यूपीएससी में पूछा गया है उसकी रणनीति और उससे जुड़े हुए प्रश्नों को भी समझेंगे कि कैसे उन्हें सॉल्व किया जाए। क्योंकि हम लोगों ने शुरू में ही भारतीय अर्थव्यवस्था को बांट लिया था कि भारतीय अर्थव्यवस्था में सामान्यतः पांच प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। एक एग्रीकल्चर रिलेटेड जो प्रश्न है, दूसरा जो इंडस्ट्री रिलेटेड प्रश्न है, तीसरा सर्विस सेक्टर रिलेटेड प्रश्न है, चौथा फॉरेन सेक्टर से रिलेटेड प्रश्न और पांचवा हम लोगों ने मिसलिनियस कहा था, जिसमें बहुत सारे सेक्टर को जोड़ करके या जो बेसिक इकोनॉमी से जुड़ा हुआ प्रश्न है वो पूछा जाता है। तो इस तरीके से हम लोगों ने दो सेक्टर को पूरा कर लिया, एग्रीकल्चर सेक्टर और इंडस्ट्री को। अब इसके बाद सर्विस सेक्टर और फॉरेन सेक्टर को अगले जो है लाइव क्लास में, अगले ऑनलाइन क्लास में हम लोग पूरा करेंगे, जिससे आप लोगों को इससे जुड़े हुए प्रश्नों को जानने और समझने में भी आसानी होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।